नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने फिर एक नया पौधा लेकर हाजिर हुआ हूँ। इस पौधे को देखिए, पहचानिए और बताइए कि आप जानते हो। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप नहीं जानते होंगे, तो नहीं भी जानते तो कोई बात नहीं, मैं आपको इस पौधे का नाम बताता हूँ। इस पौधे का नाम है घुनघुनुआ। दोस्तों, इस पौधे का नाम है घुनघुनुआ छुनछुनुआ, क्योंकि दोस्तों इसे बजाने पे घुंघरू जैसा इसमें से आवाज़ आता है, छम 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 छम, इसलिए इसे घुंघ घुंघरुआ नाम से बोला जाता है। लेकिन इसका असली नाम है शणपुष्पी। ये देखिए दोस्तों, ये है शणपुष्पी और एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है, दवा है। दोस्तों, इसके पत्ते जो है कुछ इस तरह से होते हैं। देखिए, तीन तीन पत्तों का एक समूह होता है, जिस तरह से बेल पत्र होता है उसी तरीके से यह भी पत्र होता है। दोस्तों, शणपुष्पी में दो तीन प्रजातियां होते हैं। एक तो बेलकार होता है जो कि ज़मीन में बिछ कर होता है, और एक ये जो है कि ये पौधे नुमा होता है। इसका पौधा भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों, ये पौधा नुमा है। करीबन इसका पौधा तीन से चार फुट तक ऊंचा पाया जाता है। और दोस्तों, इसके फली इस तरह से गुच्छों में होते हैं और कच्चा रहते हैं तो हरे हरे रहते हैं, और पक जाने के बाद इस तरह से पीले पीले हो जाते हैं। और दोस्तों, इसका सबसे बड़ा पहचान ये है कि अगर इसको हिलाया डुलाया जाए तो इस तरह घुन घुन करके आवाज़ आता है। तो आओ दोस्तों, अब इसके फ़ायदे के बारे में हम जानें कि यह किन किन रोगों में फ़ायदेमंद है, किस किस बीमारी को ठीक कर सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहला यह है कफ पित्त खांसी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से कफ खांसी दूर होता है। दोस्तों, करीबन इसके तीन पत्ते इतना ले लीजिए और 10 ग्राम मुलेठी और 5 ग्राम कुलंजर लेकर और 1 ग्राम काली पीपर लेकर और 10 ग्राम गुड़ लेकर सबको एक साथ पानी में पकाइए। पकने के बाद जब आधा रह जाए तो उस पानी को धीरे धीरे चाय जैसा पीजिए, आपके कलेजे में जमा हुआ, फेफड़े में जमा हुआ कफ बिल्कुल साफ हो जाएगा। दोस्तों, दूसरा फ़ायदा ये है, इसके जो ये घुनघुनुआ दिख रहा है, इसके अंदर बीज निकलेंगे, उस बीज को आप निकाल लीजिए। बीज भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, कुछ बीज इस तरह से होंगे। ये देखिए, ये बीज हैं, ये देखिए बीज हैं इस तरह से। इन बीजों को आप तिल के तेल में पका लीजिए और थोड़ा सा सोंठ मिला लीजिए और फिर उस तेल से मसाज कीजिए जहाँ दर्द हो, जैसे घुटना दर्द, कमर दर्द, कहीं भी दर्द हो आप मसाज कीजिए, आपको फ़ायदा होगा। या डायरेक्ट भी इसे तोड़कर कूट कर डाल सकते हो। यह एक जड़ी बूटी माना जाता है दोस्तों, ये एक जड़ी बूटी है। दोस्तों, इस तरह से हरे हरे घुनघुनुआ के फली को तोड़कर आप अगर चमेली के तेल में पकाकर इसका तेल बनाकर रखते हैं तो जैसे कि बाल बहुत टूट टूट कर गिर रहे हैं, उड़ रहे हैं, तो उसके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है इसका तेल। तो चलो दोस्तों, अब हम इसकी जानकारी समाप्त करते हैं। अगर आपको यह जड़ी बूटी या पौधा मिल जाए तो इसका आप उपयोग कीजिए, फ़ायदा उठाइए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.